एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Omi desi body trainer में। मैं आपका होस्ट ओमी स्वागत करता हूं अपनी एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे पुशअप्स लगाकर body kaise banaye. जी हाँ दोस्तों, आज की मेरी ये वीडियो है ये उन भाइयों के लिए होने वाली है जो भाई विलेज से बिलोंग करते हैं, या ऐसे भाई जिनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो जिम ज्वाइन कर सकें, या ऐसे लोग जिनके पास समय नहीं है जिम जाने का या एक्सरसाइज करने का। जी हाँ दोस्तों, कई सारे ऐसे लोग हैं, ठीक है, इस दुनिया में पड़े हुए हैं जिनके पास कोई ना कोई प्रॉब्लम रहती है और वो अपने शरीर पर ध्यान नहीं दे पाते हैं। ठीक है, तो ऐसे में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप सिर्फ कुछ पुशअप लगा करके ही एक अच्छी बॉडी बना सकते हो, वो भी घर पर रहकर। जी हाँ दोस्तों, आपको बिल्कुल भी जिम जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो आइए जानते हैं वो क्या तरीका है, कैसे आपको करना होगा, सब कुछ बताने वाला हूं आज की अपनी इस वीडियो में। तो बने रहो आप मेरी इस वीडियो के अंत तक। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको मेरे चैनल पर इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहती है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आप बड़ी ही आसानी से केवल पुशअप लगाकर एक अच्छी बॉडी बना सकते हैं। और दोस्तों ये बात मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूं, इसको मैंने खुद पॉसिबल किया है, तभी आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ ये बात शेयर कर रहा हूं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी एक अच्छी बॉडी बनाना चाहते हैं केवल सिर्फ बॉडी वेट से, यानी पुशअप लगा करके, तो ये 100% पॉसिबल है। बस आपको कुछ चीजों को ध्यान में रखना होगा और वैसे ही करना होगा। फिर देखिए आप केवल पुशअप लगा करके सिर्फ आप अपनी बॉडी बना ले जाओगे। ठीक है, तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपको किस तरीके से क्या करना होगा, बहुत ध्यान से सुनते चलिएगा। ठीक है, तो दोस्तों जब भी आप पुशअप लगाने चले, ठीक है, तो यहाँ पर बहुत से लोग क्या गलती करते हैं कि वो बहुत ही फास्ट पुशअप लगाते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आप बिल्कुल बिगिनर हैं, ठीक है, आज से ही आप बिल्कुल शुरू कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है, बहुत ही स्लो पुशअप्स लगाना है। ठीक है, जितना स्लो हो सके उतना आपको पुशअप लगाते हुए अपने बॉडी का पूरा भार डालना है, नहीं अपने चेस्ट को, अपने शोल्डर्स को और अपने ट्राइसेप्स, बाइसेप्स, अपने बैक को पूरा मतलब कि स्ट्रेच कराना है अच्छे से। ठीक है, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, बहुत ही स्लो पुशअप्स परफॉर्म करने होंगे। ठीक है, बहुत से लोग गलती करते हैं कि बहुत ही तेजी से करना शुरू करते हैं, ऐसे में बिल्कुल भी आपको फर्क नहीं दिखेगा अपनी बॉडी पर। ठीक है, शुरुआत आपको बहुत ही स्लो करनी होती है, बहुत ही आराम से आप पुशअप लगाते हुए नीचे जाओ और बहुत ही स्लो आप ऊपर आओ।
ठीक है। इस तरह से जब आप शुरू में आप पुशअप लगाओगे तो आपको विद इन अ मंथ आपको अपनी बॉडी में चेंजेस देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपको जब भी पुशअप्स करना है तो अपनी बॉडी को बिल्कुल स्ट्रेट रखना है। बहुत से लोग क्या करते हैं, इस तरह से उठा देते हैं, इस तरह से झुका देते हैं, ठीक है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। जो लोग ऐसा करते हैं पुशअप बहुत ही गलत लगाते हैं, ठीक है। बिल्कुल भी आपको ऐसा नहीं करना है, बिल्कुल आपकी बॉडी एकदम तनी हुई रहनी चाहिए, स्ट्रेट रहनी चाहिए, ठीक है। और बहुत ही कंट्रोल वे में आपको पुशअप्स को परफॉर्म करना होता है, ठीक है। ये नहीं है कि बस आपने कर दिया वह करना है, करने से भी वही रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। फिर आप कहोगे कि सर मेरी तो बॉडी बनी नहीं रही, और आप बोले थे कि पुशअप्स लगाकर हम बॉडी बना सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल बना सकते हैं, बस आपको ये छोटी छोटी जो मैं बातें बता रहा हूँ इन्हें आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि बिल्कुल आपकी जो बॉडी होगी स्ट्रेट होगी, ठीक है। और बहुत से लोग क्या गलती करते हैं, जब पुशअप्स करने के समय जब नीचे जाते हैं तो इस तरह से अपने हाथों को कर लेते हैं, ठीक है। इस तरह से नहीं करना होता है, आपको कोशिश ये रखनी है अपनी एल्बो को अंदर की ओर दबा करके नीचे जाना है और फिर ऊपर आना है, ठीक है। बहुत से लोग ये ऐसी गलती करते हैं, ठीक है। तो ये पुशअप्स में कुछ छोटी छोटी गलतियां हैं जिनकी वजह से आपकी बॉडी नहीं बनती है, ठीक है। तो अब मैं आपको बता दूं कि जब आप परफेक्ट तरीके से पुशअप्स लगाते हो, ठीक है, तो सबसे पहले इससे आपकी जो चेस्ट है वो बनना शुरू होती है, ठीक है। आपकी चेस्ट की ग्रोथ होना शुरू हो जाती है, आपकी छाती चौड़ी होने लगती है, ठीक है। और आपके बाइसेप्स ट्राइसेप्स भी जब स्ट्रेच होते हैं तो वो भी मजबूत होने लगते हैं, बनने लगते हैं, ठीक है। इसके अलावा बैक आपकी जो है वो चौड़ी होना शुरू हो जाती है। तो धीरे धीरे करके आपकी जो बॉडी है वो शेप में आना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो इस तरह से आप पुशअप्स लगा करके अपनी बॉडी को बना सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आपको करना क्या है, पुशअप्स वेरिएशंस ट्राई करनी है, ठीक है। यानी सबसे पहला पुशअप तो आप वही लगाओगे जो बेसिक पुशअप होता है, नॉर्मल पुशअप जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, जो मतलब कि आमतौर पे लगाया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले आप उसी को लगाओगे, बहुत ही कंट्रोल वे में, बिल्कुल स्लो, ठीक है। बहुत ही धीरे धीरे आपको नीचे जाना है, बहुत ही धीरे धीरे आपको ऊपर आना है। अब यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी समस्या आती है सभी भाइयों के साथ ये कि वो ज़्यादा पुशअप नहीं लगा पाते हैं, ठीक है। कई सारे लोगों का मेरे पास कमेंट आता है कि सर हमसे केवल 10 या 20 पुशअप लगते हैं, उसके बाद हम पुशअप नहीं लगा पाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पर गलती ये करते हो कि आप पुशअप लगाने के समय अपनी सांस जो है यानी ब्रीथ है उसको रोक लेते हो। ऐसा करना बहुत ही बेवकूफ़ी वाला काम है। जी हाँ, आपको अपनी सांस को रोकना नहीं होता है, बल्कि आपको अपनी सांस पे कंट्रोल करना होता है, ठीक है। जब आप नीचे जाते हो, ठीक है, पुशअप्स करने के समय जब आप नीचे जाते हो तो आपको ब्रीथ आउट करनी होती है, ठीक है। और जब आप ऊपर आते हो तो आपको ब्रीथ इन करनी होती है, ठीक है। आपको इस तरह से कंट्रोल करना होता है। दोस्तों जब आप इस तरह से बिल्कुल कंट्रोल वे में करोगे, ठीक है, तो आप चाहे जितने पुशअप आसानी से लगा ले जाओगे, ठीक है। अगर आपके पुशअप नहीं बढ़ रहे हैं तो एक बार इस ट्रिक को ट्राई करके देखना, आपके पुशअप्स 100% बढ़ने लग जाएंगे, ठीक है। बस क्या करना है, जब आप नीचे जाते हैं पुशअप लगाते हुए तो ब्रीथ आउट यानी सांस को छोड़ देना है, ठीक है। और जब ऊपर आते हैं तो आपको ब्रीथ इन करनी है, ठीक है। ऐसा जब करेंगे तो आप खुद ही देखेंगे कि आपके पुशअप्स की जो काउंटिंग है, गिनती है, वो बढ़ने लगेगी, ठीक है। आइए अब और देख लेते हैं। तो दोस्तों दूसरा आपको जो वेरिएशन आपको जो करना है वो है डायमंड पुशअप, ठीक है। तरह तरह के जब आप पुशअप्स को मतलब कि करते हो तो उसी से आपकी बॉडी बनना शुरू होती है। जब आप डायमंड पुशअप करते हैं तो इससे आपकी चेस्ट और ट्राइसेप्स दोनों ही मतलब कि दोनों पर ही वर्क होता है, तो इससे आपकी चेस्ट भी बनती है और प्लस इससे आपकी ट्राइसेप्स भी बनती है डायमंड पुशअप्स लगाने से। इसके अलावा दोस्तों जब आप पुशअप्स लगाते हैं, ठीक है, पुशअप परफॉर्म करते हैं, तो इससे आपके धीरे धीरे बॉडी का जो वजन है, वेट है, वो बढ़ने लगता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपके बॉडी में स्ट्रेंथ आती है, यानी पावर बढ़ती है, आपके शरीर में मतलब कि मजबूती आने लगती है, एक तरह की पावर आना शुरू हो जाती है, क्योंकि जब आप रोजाना पुशअप्स लगाते हो तो इससे आपकी जो मांसपेशियां यानी मसल्स हैं वो मजबूत होना शुरू होती हैं, ठीक है। तो ऐसे में आपकी धीरे धीरे करके बॉडी जो है वो पावर में आ जाती है, यानी आपके शरीर में ताकत आने लग जाती है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप और एडवांस लेवल पर जाना चाहते हैं, ठीक है, यानी और तगड़ी बॉडी बनाना चाहते हैं, अच्छी बॉडी घर पर ही बनाना चाहते हैं, तो इसका एक तरीका और है, बताऊं क्या? हिंदू पुशअप्स। जी हाँ दोस्तों, हिंदू पुशअप्स लगाने से आपकी बॉडी और भी जबरदस्त निखर के आती है, ठीक है। हिंदू पुशअप्स एक एडवांस पुशअप्स होता है और इसे आप जब लगाना शुरू करते हैं तो इससे आपकी पूरी बॉडी का वर्कआउट होता है और इससे आपकी बॉडी बहुत ही जबरदस्त बन के तैयार होती है, ठीक है। तो जब आप हिंदू पुशअप लगाते हैं तो इससे आपकी पूरी होल बॉडी का वर्कआउट होने लगता है। इससे आपकी ट्राइसेप्स, बाइसेप्स, आपके शोल्डर्स वगैरह बहुत ही बढ़िया इम्पैक्ट पड़ना शुरू होता है, बहुत ही ज़बरदस्त स्ट्रेच आता है। इसके अलावा आपके जो कॉलर्स होते हैं, जिसको हम ट्रैप्स बोलते हैं, इस पर बहुत ही बढ़िया फर्क आता है। पेट जो है आपका, ठीक है, पेट या जो आपको कोर बोलते हैं, ठीक है, ये वाला हिस्सा कोर बोला जाता है, इस पे बहुत ही बढ़िया इम्पैक्ट डालता है हिंदू पुशअप्स, ठीक है। और हिंदू पुशअप लगाने से सबसे बढ़िया बात ये होती है कि इससे आपका शरीर बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाता है, ठीक है। तो आपको शुरुआत करनी है बेसिक पुशअप से, जिसे हम नॉर्मल पुशअप करते हैं, धीरे धीरे आपको बढ़ाते जाना है। फिर उसके बाद आप अपने कैपेसिटी के अकॉर्डिंग आप हिंदू पुशअप भी लगा सकते हो। हिंदू पुशअप से भी आपकी बॉडी बहुत ही गजब की बनके तैयार होती है। और एक सच्चाई मैं आपको बताना चाहूँगा कि जितने भी हमारे पहलवान होते हैं वो अपनी एक्सरसाइज में हिंदू पुशअप जरूर लगाते हैं। क्यों? क्योंकि हिंदू पुशअप से आपकी बॉडी में एक ज़बरदस्त ताकत आती है, एक ज़बरदस्त व्यायाम होता है हिंदू पुशअप, ठीक है। और इससे आपकी जो बॉडी है वो तो निखर के आती ही है, इसके अलावा इससे आपकी बॉडी में कई और भी सारे मतलब कि चेंजेस होते हैं। इससे आपके जो आ, क्या कहते हैं कोर है वो बहुत ही बढ़िया हो जाता है, ठीक है, बिल्कुल कोर टाइट हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इससे आपकी छाती वगैरह और चौड़ी हो जाती है और बढ़िया हो जाती है, ठीक है। और इससे आपके शोल्डर्स वगैरह गोल हो जाते हैं। बहुत ही फायदेमंद होता है हिंदू पुशअप, तो इसे आप कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यही कुछ तरीके होते हैं जिनको करके आप एक अच्छी बॉडी बना सकते हो। मैं आपको बता दूं कि हिंदू पुशअप लगाने के समय भी आपको अपनी ब्रीथ पर कंट्रोल रखना होता है, ठीक है। तो इसमें आपको करना क्या होता है कि हम हिंदू पुशअप कुछ इस तरह से लगाते हैं, इस तरह ऊपर जाते हैं, फिर वापस इस तरह से आते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि जब आप इस तरह से हिंदू पुशअप लगाते हो, ऊपर की ओर जाते हो, तो आपको ब्रीथ आउट कर देनी है, यानी सांस छोड़ देनी है, ठीक है। और जब आप वापस आ करके इस तरह से, तो आपको ब्रीथ लेनी है, मतलब इन करनी है, ठीक है। तो ये तरीका होता है। अगर आप ब्रीथ पर कंट्रोल करके कोई भी पुशअप लगाते हो तो आप आसानी से उसे कर ले जाते हो, उसकी काउंटिंग को बढ़ा ले जाते हो, ठीक है। तो यही कुछ दोस्तों तरीके हैं जिनको करके आप एक अच्छी बॉडी बना सकते हैं।